थोड़ा सा मैं पुराना एक बार डिस्कस कर लेता हूँ अभी हमारा फिलाल ना सर क्या चल रहा था क्लास के अंदर चल रहा था फाइनल अकाउंट सर फाइनल अकाउंट चली रहा था कि बीच में मैं इस चेप्टर को करने जा रहा हूँ स्टॉप सर वाई इस चप्टर को क्यों स्टॉप कर रहे हो रीजन इसका ये है क्योंकि अभी स्लेबर्स जो देखा है कॉलेज वालों ने क्लियरिटी नहीं करा कि फाइनल अकाउंट के अंदर फाइनल अकाउंट लेंगे या सिंगल एंट्री लेंगे आपको उसमें टेंशन लेने की जुरत नहीं है जितना पार्ट हमने कर लिया लगबग लगबग अल्मोस चप्टर 98% फिनेस हो गया था 98% हमारा फाइनल अकाउंट क्या हो चुका था फिनेस हो चुका था लगबग लगबग जितना पार्ट कंप्लीट हो चुका कोई दिक्कत नहीं आज एक नया चप्टर हम स्टार्ट करेंगे इस हमारा PPE प्रॉपर्टी प्लान्ट एंट एक्क्यूप्मेंट जो की हमारा है AS10 और ये हमारा चप्टर डेप्रिशेशन के नाम से जाना जाएगा ये चप्टर आज हम स्टार्ट करेंगे और अगली क्लास के अंदर इस चप्टर को मैं आज करवा रहा हूँ डेट हैपका वेडनेस डे और फ्राइडे को ना और थर्स्डे को भी हम आपकी क्लास रखेंगे अभी मैं लास्ट में बता दूँँआ क्या टाइम है शड्यूल चेक करके एक बार फ्राइडे को आपकी एक क्लास लंबी होने वाली है 6-9 की 6-9 की क्लास होने वाली है जिसके अंदर इन्वेंटरी पूरा चप्टर खतम हो जाएगा आपका फ्राइडे तो आप मुझे फटा फटा आपका Slaybos कमप्लीट कराना है बहुत बच्चे TENCE में है कि भईया क्या करे नहीं करे तो आप Slaybos जो है मुझे जल्दी जल्दी खीचके चलना है आपका ऐसा नहीं है कि जल्दी जल्दी का मतलब यह होगा कि भीया मतलब बस करा दिया हो गया बात खत्म इसके अंदर आपको समझ में भी आना चाहिए तो आज हम करेंगे स्टार्ट आपका प्रॉपर्टी जिसको हम नॉर्मली प्रॉपर्टी प्लांट एंड एक्क्यूप्मेंट के नाम से जाना जाता है ये चेप्टर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कि ढूंडते हैं तो प्रॉपर्टी प्लांट एंड एक्क्यूप्मेंट के नाम से जाना जाएगा ये चेप्टर और देट इस एस टेन ये आएगा आपका एस टेन में एस टेन के अंदर आएगा ठीक है अब सर मैं सीडी सी बात करूं के जो ये चेप्टर है ना आपका सीडी सी बात है हमें कई चीजे ना नए तरीके से दे देते हैं तो हम उसको नए चीजों को सोचके जो चीजे हमें आता है वो भी भूल जाते हैं मैं अगर बात करूं सर इस चेप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं सर हम 11 वी क्लास के डेप्रीशेशन को पढ़ने वाले हैं बात खतम सीधी एक कहानी इसमें क्या पढ़ने वाले हैं ग्यारवी क्लास में जो आपने depreciation खतम किया था उस depreciation को पढ़ेंगे बस थोड़ा सा extra part आ जाएगा यानि ये chapter बहुत simple रहने वाला है हमारे लिए जो कि ज़्यादा time नहीं 2-3 दिन में ये chapter भी खतम हो जाएगा पहले accounting standard पहले हुआ क्या करता था depreciation के लिए पहले हुआ क्या करता था सर डप्रीशेशन के लिए ना अलग से accounting standard था एस 10 ए 6 था आपका जिनके पास पुरानी book होगा ना वहाँ पर अभी भी reference में देखोगे एस 6 दिखेगा तो क्या था हमारा AS 6 पुराने टाइम पे depreciation की बात करें मैं एक मार इसको change कर दूँ शायद इसमें न कोई lag कर रहा है तो पुराने टाइम पे AS 6 था अब AS 6 के अंदर सिर्फ और सिर्फ depreciation की बाते की जाती थी और एक ना हमारा AS 10 था जिसके अंदर सिर्फ fix assets की बात की जाती थी के fix assets को ऐसे लिखना है fix assets को वैसे लिखना है और AS 6 में बोला जाता था depreciation SLM से लगाना है depreciation WDB से लगाना है तो low maker ने क्या feel किया कि भाई ये दोनों तो आपस में connected ही है depreciation और fix assets आपस में connected है तो बोला कि भाई ये 6 ना फालतों में खामा खाल लोगों को पढ़ना पड़ा इसको काट दो और इसको इसकी के अंदर क्या कर दो merge कर दो AS 10 का पहले नाम था fix assets AS 10 का पहले नाम था क्या sir fix assets तो जब दोनों merge होता है ना कोई चीज़े जब मिल जाता है ना तो उसका एक existence खतम हो जाता है जैसे Vodafone खतम आइडिया खतम जब दोनों मिल गए तो एक नया नाम invent हो गया वी आई के नाम से तो अब हाला कि कुछ भी बोल लो वोड़ा फोन आइडिया लेकिन नया नाम तो है न वो सेम ऐसे इन दोनों को जब खतम किया गया तो property plant हो गया AS 10 से and equipment ले लिया इसका नाम ठीक है न property plant and equipment इसमें क्या सिखाया जाता है कि depreciation कैसे charge किया जाता है तो मैं साथ के साथ बीच में discuss भी करूँगा कि पुराने से नए में आने का क्या reason था और इसे बदलने की क्या जुरुरत आ पड़ी इसमें से आपका theoretical part नहीं आता practical question पूछा जाएगा depreciation का तो हम आगे चलिए start करते हैं simple सी बात है आप दिमाग में ये लेके मत चलिएगा कि हम एक नए chapter पढ़ रहे हैं property planted equipment आपके लिए नया जरूर है लेकिन अगर जिसने 11 क्लास में पढ़ा है तो वही depreciation वाली सारी बाते मैं आज बताने वाला हूँ जो extra होगा वो enhance मैं आगे कर दूँगा सर सबसे पहले बोला गया depreciation की बात कि सर depreciation किस पे लगेगा तो जवाब आया सर depreciation लगेगा हमेशा fix assets पे किस पे लगने वाला है fix assets फिर दूसरा question आया why fix assets होता क्या है fix assets होता क्या है और fix assets किस पे depreciation लगने वाला है तो question आया fix assets दो परकार के होते है एक होता है tangible एक होता है intangible तो सर जो tangible asset से उसकी बात करेंगे हम इसको delete करके ही कर देगे है side system में tangible intangible intangible assets के उपर ना क्या करना है इसका depreciation लगाना है क्या करना इसकी जिम्मेदारी के देगे है accounting standard 26 को तो सर अगर intangible को समेट लिया intangible को जो जिम्मेदारी है वो 26 की है तो ऐसे situation में इसका मतलब AS 10 वाला जो depreciation वाला पार्ट है वो intangible पे तो नहीं लग सकता यानि जिस assets को बोल दिया एक AS ने एक accounting standard ने कि भाईया मैं इसके according calculation करना है तो ये इसके अंदर तो आएगा नहीं तो यानि good will patent copyright formula जितने भी पार्ट थे intangible assets उसके उपर depreciation नहीं लगेगा पहली बाद ठीक है ना सर tangible के अंदर सर बिलकुल tangible वाले पार्ट पे depreciation लगने वाला है tangible वाले पार्ट में क्या क्या जाता है सर machinery और वो भी fixed assets नमबर दो furniture नमबर तीन motor car नमबर चार building मैंने यहां building लिखा land and building नहीं लिखा तो बोला गया भी यह इसके अंदर भी आप उसी के उपर depreciation लगाना जिसकी life जो है वो finite हो यानि life ढूंडना जरूरी है life क्या होना चाहिए finite होना चाहिए life finite से मतलब क्या है आप अंदाजा लगा सको मैंन लेते हैं कि हम कोई भी एक AC खरीते हैं तो बोलते हैं भाई 8-10-10 साल चल जाएगा phone खरीते हो 2-3 साल चल जाएगा तो एक अंदाजा तो लगाते हो न उसका life का तो ऐसे assets जिसका आप life का अंदाजा लगा लेते हो वो fix है और intangible नहीं है उसके उपर depreciation चार्ज होगा लेकिन land की एक बात करे तो बताओ इसकी life का अंदाजा कोई लगा सकता है कि land की तो नहीं लगा सकता है तो सारे के सारे tangible fix assets पे लगेंगे except except किसके उपर नहीं लगेगा सर except land के उपर depreciation नहीं लगने वाला land के उपर depreciation लगना ही नहीं है सर तो ये सारा का सारा point हमारा cover होता है किसके अंदर depreciation सबसे पहले तो ये पता कर ले के लगेगा किस पे लगेगा किस पर fix assets पर लगेगा कौन सा होना चीए tangible होना चीए tangible के अंदर भी उसकी life क्या होना चीए जिसे determine किया जा सकता है अंदाजे से कि उसकी life ये होने वाली है तो ये है हमारा fix assets tangible और intangible जिसके उपर depth लगाएंगे theory के part में थोड़ा सा पूछा जा सकता है अब sir depreciation लगाने के लिए किस पर लगाएंगे ये तो पता चल गया लेकिन यहाँ depreciation लगाने के भी ना method है depreciation लगाने के सर method होते है हाला कि बहुत सारे method है लेकिन lawmaker कहता है कि वह या दो ही method सबसे ज़्यादा popular है जो लोगबाग लगाएंगे और उसी के उपर focus रही है आप यानि sir depreciation लगाने के दो method है कौन कौन से method है एक है SLM एक है WDB एक है SLM और एक है WDB तर नाम आपने ना पहले सुन रखा है ये सब ऐसा नहीं कि आपके लिए नया नाम है कोई और नहीं चीज़े है कोई अब SLM के काफी सारे नाम है मैंने कहा SLM जिसको हम बोल देते हैं किस नाम से sir straight straight line method दूसरा इसका नाम रखते है fixed installment method तीसरा नाम रख देते हैं sir original cost cost method तो ना एक ही का ये इतने सारा नाम है इनमें फरक क्या रहता है वो भी देखेंगे हम इनमें फरक क्या रहता है वो भी देख लेंगे अगले की हम बात करते हैं तो एक इसका एक और method number two है जिसको हम बोलते हैं return down return down value method return down value method एक मिनट मैंने जुबारा restart कर देता हूँ कुछ दिक्कात आ रही है मैं इसको save कर देता हूँ file को पहले फिर restart मारते हैं मुझे एक बड़ system restart करना पड़ेगा क्योंकि lag हो रहा है थोड़ा लिखने में space तो नहीं full हो गया देख लेते हैं c disk में 19 db है और एक खाली है space तो रही है दो मिनट दीजिएगा मैं दुबारा से restart मारता हूँ जितने बच्चे भी लेट जोइन हुए है पहला chapter है कोई दिक्कत ने बस दो मिनट रोगी है खाली है जित्थ का पाल Guई दोगल करेछा है यह मिनट ढ़на कोई जित में यह उआर कर वे शवक्वर कर वे सकताने मृश्य कोई में जित्ताmers मृश्य चलिए अब ठीक काम कर रही है सर क्या नाम था रिटन डाउन रिटन डाउन कहानी तो वही घूम पर गया गई वेल्यू मेथ़ड नमबर वन नमबर टू एक और नाम है इसका डिमनेसिंग बैलेंस मेथड बैलेंस तीसरा है रिटूइसिंग मेथड रिटूइसिंग कॉस्ट मेथड चलिए आपके ने दो मेथड से पहले वाला जो मेथड है न यह सबसे ज़्यादा पॉपलर किस नाम से पता है यह सबसे ज़्यादा पॉपलर है SLM और जो दूसरे वाला मेथड है न यह किस नाम से पॉपलर है WDB तो आपने इतने सारे नाम पहले 11 वी क्लास में भी सुन रखा है के WDB क्या है SLM क्या है अब बेसिकली इन दोने में फरक क्या है SLM में क्या फरक है WDB में वैसे तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया है फिर भी मैं स्टार्टिंग से बता देता हूँ सपोस करो मैंने एक एसेट एक जनवरी 2020 में खरीदा और एक लाग का खरीदा सेम मैं इस जगे पर जाता हूँ और इसमें भी एक जनवरी 2020 में मैं खरीद रहा हूँ और सेम खरीद रहा हूँ सर एक लाग का मैं दोनों एक ही कोश्चन को एक ही अमाउंट को एक ही डेट के इसाब से दोनों मेथड से करके दिखाऊँगा डिफरेंशेट आपको क्लियरली पता चल जाएगा rate of depreciation 10% दे रखा है rate मैंने दे दिया सर 10% सर 10% से देखा जाए तो पहले साल का depreciation साल के अंत में लगेगा जो की 31-12 है और 10% के हिसाब से देखा जाए तो सर 10,000 लगेगा कैसे लगा सर 10,000 एक लाख रुपेया पे 10 परतीशत यानि माइनस करके बचा सर कितना 90,000 ये तारीख है 1-1-2021 फिर से depreciation लगेगा 31-12-2021 31-12-2021 फिर से depreciation लगने वाला है सर 10,000 कैसे लगा सर इसी एक लाख के ऊपर फिर से हमने calculate किया 10% अब बचा सर हमारा 80,000 डेट आया 1-1-2022 फिर से depreciation लगेगा 31-12-2021 को सर इसका मतलब depreciation साल के end में लगता है जी हाँ depreciation हमेशा साल के end में लगाना है आपने ये आया 90,000 इसका मतलब depreciation साल के end में लगाना है आपने 70,000 रुपया गया सेम ये सर 10,000 फिर कैसे निकाला आपने सर मैंने 10,000 जो निकाला ना वो अगेन एक लाग के उपर सीधा 10% निकाला ठीक है ये एक लाग पर मैंने 10% निकाला है दूसरी साइड आ जाईए सर दूसरी साइड अगर ये वाला मैथड होगा तो फिर से depreciation कब लगेगा 31,12 2,020 सर 10% के मतलब सर 10,000 लगेगा सर 10,000 कैसे आया एक लाख रुपे के उपर सीधा 10% बचे कितने 90,000 तारीक है एक 1,1,2,021 फिर से 31,12,2,021 अब जो depreciation लगेगा सर कितना लगने वाला है 9,000 सर कैसे आया जो ये वाला बैलेंस निकल के आया था ना इसके उपर हमने लगाया 10% तो फरक आपको दूसरे पहले साल में तो कोई फरक दिखेगा ही नहीं आपको कभी भी फरक कहां से दिखेगा आपको दूसरे साल के अंदर अब बचा मेरा कितना 81,000 इसके बाद 1,1,2,022 और 31,2,022 को फिर से डप लगेगा 8,100 that is आपका 72,900 बचेगा सर ये कैसे आए सर ये 81,000 के ऊपर आएगा सीधा 10% तो दोनों में सबसे पहले Separate ढ़नोर देख लो क्या difference है अगर मैं दोनों की बात करूँ तो आप पहले एक बार ध्यान से इसके differences को देखो क्या difference है यहाँ पर भी आपके सामने मैंने एक सवाल करा हुआ है और यहाँ पर भी ने आपके सामने एक सवाल किया हुआ है तो सर दोनों में क्या differences है ये देख लिजे एक पर पहले आप दोनों में क्या difference है यहाँ पे हर बार इसी value के उपर depreciation लगा है सर हर बार इसी value के उपर depreciation लगता गया लगता गया लगता गया यहाँ पे हर बार इस value पर depreciation लगा है कि जो बचा है ना balance उसके उपर लगा है अब इसके नाम करन की बात कर लेते हैं कि किस तरीके से इसका नाम पढ़ा हुआ है पहला method कहता है सर straight line method अब straight line method के लिए अगर मैं आपके सामने graph बना के दिखाऊ ना अगर मैं आपके लिए graph बनाता हूँ वान लो यह graph है इसको कर देते हैं हम screen नीचे रख देते हैं हम year उपर रख देते हैं हम depreciation ठीक है year one year two और year three पहले साल में depreciation मैं यहाँ पर रख देता हूँ 10,000 फिर यहाँ आएगा 20,000 फिर यहाँ रख दिया suppose 30,000 मैंने depreciation रखा इसले हैं पहले साल का depreciation देखोगे तो कहाँ plot होगा दूसरे साल तीसरे साल तो आप ध्यान से देखोगे न तो यह एकदम straight line तरीके से बन गया इसलिए इसका नाम करन पढ़ गया straight line method graph के point of view से बताया समझ में आ रहा है अगला नाम है इसका fix installment method mobile phone आपने अगर किस्त पे खरीदा हो तो किस्त payment किया होगा तो हर बार किस्ते समान जाती है आपके तो जब किस्ते समान हो एक fix amount हर बार calculation हो तो उससे बुलते है fix है भाई एक तरीके से fix installment method नाम पड़ी गया क्योंकि amount क्या है हमारा fix है अगला है original cost method original cost कहते हैं जितने का खरीदा है इसको purchase price को कहते है यानि जितने का खरीदा है उस price को हम बोलते है original cost तो हर बार देखो depreciation जो charge हो रहा है ना हर बार original cost पे charge हो रहा है यानि यहां पे भी depreciation एक लाग और original cost क्या इसे 60 एक लाग यहां पे भी depreciation एक लाग पे यहां पे भी depreciation एक लाग पे यहां पे भी depreciation एक लाग पे इसलिए इसका नाम पड़ गया original cost method अब इसका नाम देख लेते है return down value method minimizing balance method reducing cost method सबसे पहले तीसरा पढ़ते हैं Reducing Cost अगर मैं आपसे एक सवाल पूछ हूँ बड़ा जनरल सा सवाल है आप जवाब दे देंगे वैसे तो कि मुझे अगर मैं सवाल पूछ हूँ सर क्या सवाल कि जो ये वाला मैथट है इसके अंदर Total Depth कितना था तो आप बोलोगे सर इस वाले मैथट में Total Depth था 10,000 10,000 तीन साली तो लगाया 10,000 यानि यहाँ पे 30,000 और दूसरे वाला मैथट है यहाँ पे Depreciation था 10,000 9,000 एंडिक 800 यानि आपका 19 और 8 27,000 सर कॉस्ट का मतलब होता है खर्चा कॉस्ट का मतलब क्या होता है माल लेते हैं एक प्रोड़क्ट हम तीन साल में तयार करते है राव मट्रियल आता है हमारा एक लाग का बाकी Depreciation लग जाता है तो एक लाग का राव मट्रियल यहाँ भी और यहाँ भी इस वाले केस में Depreciation 30 का लगेगा तो उसकी कीमत मेरे लिए हो जाएगी एक लाग 30,000 तो उस प्रोड़क्ट की कॉस्ट कितनी हो जाएगी एक लाग और यहाँ पर दूसरी साइट देखें तो उस कॉस्ट की कीमत कितनी हो जाएगी एक लाग 27,100 तो हमारे कॉस्ट को रिडियूस करता है यह मैथट इसलिए इसका नाम क्या पढ़ गया है Reducing Cost मेथट यानि Overall जो कॉस्ट है वो क्या हो रहा है हमारा कम हो रहा है इस वाले मैथट के अंदर ठीक है पहला यह नाम पता चला Diminishing Balance मेथट Diminishing Balance मेथट का मतलब के Depreciation का जो Balance है ना Diminishing का मतलब होता है कम होना Diminishing का बेलेंस मतलब होता है कम होना तो हर बार जो Depreciation लगेगा ना वो क्या होगा हमारा Value कम होता जाएगा यानि पहली बार Depreciation कितना है फिर कितना है यह consistently आप देखोगे तो यह reduce होता जाएगा dimnising होता रहेगा इसके लिए इसका नाम पढ़ गया dimnising balance method एक है return down value method यानि जो भी minus करने के बाद जो down में value आएगा उसके उपर डप लगाना है फिर minus करने के बाद जो down में value आएगा उसके लगाने तो इसलिए पढ़ गया return down value और इसको बड़े प्यार से WDB भी बोलते हैं और इसको क्या बोलते हैं SLM भी बोला जाता है अगर मैं difference की बात करूँ दोनों में difference पूछा जाता है हमारे exam में कि बताइए दोनो SLM और WDB में क्या difference है कई बार exam में सवाल पूछा गया है क्या difference है तो पहले सबसे पहले तो मैं यहाँ पे difference बता दू यहाँ पे जो total cost है वो ज़्यादा होगी और यहाँ पे total cost क्या होगी कम दूसरा यहाँ पे depreciation एक fix होगा और यहाँ पे depreciation change होता जाएगा तीसरा मैं बात करूँ इसमें assets की value एक ना एक दिन 0 हो जाएगा क्योंकि मैं 10-7 बार और लगा दूने इस पे depreciation तो value कितनी हो जाएगी लेकिन यह value कभी 0 देखो आपके 3-4 difference हो गया और इसका diagram कुछ ऐसा बनेगा graph और अगर इसका मैं graph बनाऊ न इसका graph कुछ slope इस तरीके सोगा जैसे demand बगरा में किया होगा कि पहले ज़्यादा था फिर घट गया घट गया घट गया तो इस graph भी आप बना के difference बता सकते हो इसमें depreciation हमेशा original cost पे लगाया जाता है यानि जिस purchase पर करा था उसी पे हर बार depth लगेगा इसमें जो balance बचता है उसके उपर depreciation लगाया जाता है ठीक है समझ में आ रहा है तो इसी तरीके से आप differentiate मैंने जैसे 5-6 बता है मैं अभी theory पे अभी focus नहीं करना इस chapter के पहले मैं इस chapter का practical कर लूँ एक बार practical दिमाग में बैठ जाएगा सर reducing cost method फिर से explain कर दीजिए reducing cost method के अंदर क्या था कि आपका जो cost है total cost की मैं बात कर रहा था कि मान लेते हैं एक product आप कोई भी समान बनाते हो समझो जैसे कि मान लो कि मैं एक ना कोई भी समान बना रहा हूँ एक product बना रहा हूँ इस product को बनाने के लिए न दो चीज़े होगा एक raw material का खर्चा होगा और एक जो factory के अंदर cost लगेगा वो खर्चा होगा तो sir इसका raw material का खर्चा मैं ने बोला एक लाख है और cost मेरा depreciation है बस तो अगर ये वाला method फॉलू करूँगा तो तीन साल में बनके तैयार होगा एक लाख तो raw material लग गया तीस अजार ये लग गया तो total cost कितनी होगी एक लाख लेकिन अगर ये वाला method फॉलू करूँगा तो एक लाख का तो raw material है यहाँ पर depreciation कितना लग जाए का 27,100 तो यहाँ पर total cost एक लाख 27,000 तो अगर देखा जाए इस वाले method के अंदर हमारा cost कम आ रहा है इसलिए इसका नाम पढ़ गया reducing cost method बताए क्लियर है यहाँ तक क्लियर सभी को कोई दिक्कत इसमें अब आगे चलते हैं एक एक करके दोनों method को पहले समझेंगे accounting कैसे की जाए पहले method के लिए क्या accounting treatment है फिर दूसरे हमें पता तो चली गया अब पहले method के लिए हम accounting देखेंगे कैसे करें तो सर पहला method हम start करने जा रहे हैं that is SLM और SLM अब मुझे दुबारा जो है short form यूज़ करूँगा तो आपको clear होन अच्छी है सर SLM कौन से method की बात की जा रही है तो अगर मैं SLM की बात करता हूँ तो बड़ी सी बात है यहाँ पे आपको दो तरीके से question पूछा जा सकता है हाला कि तीन तरीके से लेए लेकिन मैं अभी दो की बात करूँगा सर दो तरीके से कौन से question पूछे जा सकते है आप से पूछा जा सकता है ultimately आपको depreciation ही निकालना है तो आपको when rate of depreciation is given जब rate of depreciation given होगा सर रेट of depreciation क्या होता है rate of depreciation जैसे कि मैंने पिछले वाले सवाल में आपने देखा के 10% निकाला और आपने हर बार आर्षानी से percentage निकाल लिया अब यहाँ बे मैं एक लाग की जगह पे आपको 50 लाग भी दूँ या 5 लाग भी दूँ या 2 लाग भी दूँ तो आप आराम से depreciation का amount निकाल सकते हो परसेंटेज से तो अगर rate given हो तो समस्या नहीं है problem पता है कि अब एक बेन rate of depreciation not given problem यहाँ create होता है जब examiner आपको rate of depreciation देता ही नहीं तो जब आपको examiner rate of depreciation नहीं दे रहा तो क्या करेंगे examiner आपको rate of depreciation दे ही नहीं रहा तो ऐसे situation में क्या करेंगे यहाँ पे rate of depreciation दे रखा हो तो कोई दिक्कत नहीं है जैसे पीछे solution किया था वैसे करेंगे जब आपको rate of depreciation नहीं देगा तो आपको depreciation निकालने का एक formula होता है क्या होता है sir depreciation is equal to cost plus installation charge installation charge या फिर अधर अधर एक्पेंस plus minus scrap minus scrap sir scrap को हम salvage value भी बोलते हैं और reducing value भी बोलते हैं इन सभी को divide कर देंगे इन सभी को divide किया जाएगा useful estimated life से useful estimated life से ठीक है ना ये formula है इससे हमें एक depreciation निकल के आएगा और वो depreciation जो होगा वो annual होगा एक मेहने का नी दो मेहने का छे मेहने का नी पूरे साल का अब इसमें component समझते है सर पर कोस्ट क्या है कोस्ट का मतलब क्या है सर कोस्ट का मतलब है यहां पर purchase price purchase price दूसरा देखते हैं सर यहां पर other expense क्या है या installation charge क्या है installation charge सर इंस्टॉलिशन चार्ज जो होता है वो होता है assets को या फिर extra payment और ready to use यानि आपको इस्तमाल करने के लिए extra payment जैसे AC की बात करूँ तो AC का जो होता है न इंडोर तो लग गया आउटडोर के लिए उसके लिए न एक तरीकी का वहाँ देखा जाए तो आपको install जैसे कोई भी इंजीनियर आता है तो AC लगाएगा कुछ भी लगाएगा तो उसको जो हम payment करेंगे हमने AC अगर एक लाख रुपे का खरीदा है और इंजीनियर को मैंने पंदरा सो रुपे का payment किया है तो वो हो जाएगा installation charge तो वो भी हमारा cost का ही part माना जाएगा सर अधर expense में क्या हो सकता है जब हम कोई assets खरीदते हैं न तो हम कई बार insurance करवा लेते हैं प्लस carriage हो सकता है प्लस जो भी खर्चा हो रहा है उसे assets से related या आपका import duty हो सकता है या सर फिर commission हो सकता है जिसको आपने paid किया हो खरीदते time पे सर scrap value का मतलब होता है जैसे कोई भी assets होता है मानले इतने मैंने इसी खरीदा तो 10 साल life है 10 साल के बाद तो खराब हो जगया जब खराब हो गया तो उसको हम scrap में बेचेंगे जब कभी भी खराब होगा उसे scrap में बेचा जाएगा और जब कभी भी उसे scrap में बेचेंगा तो कुछ value हमें मिलेगा उसको क्या बोलेंगे scrap value यानि कोई भी कवाड में बेच देना assets को finally last में कवाड में बेच देना जिसको क्या बोलेंगे हम scrap value या फिर salvage value तो सर ये क्या होता है scrap value या salvage value तो ये होता है हमारा scrap value ये होता है amount receive at the end of end of its life at the end of its life यानि उस assets के life के खतम होने के बाद जो value मिलेगा उससे बोला जाएगा दुबारा लिख देते हैं amount receive at the end of its life सर estimated useful life क्या होता है वो life जो कि आपने अंदाजा लगाया है कि भीया इतने तो हमें चलेगा ये machinery तो वो हमेशा estimated होता है इसलिए हमने बोला estimated नाम रखा है कभी पका नहीं होता है आपने सोचा आपका mobile phone 3 साल चलेगा हो सकता है 5 साल दस दिन में ही खराब हो जाए तो estimated एक life लगाया जाता है बस तो इसकी मदद से हम क्या कर सकते हैं depreciation का amount निकाल सकते हैं सर इसके लिए एक example देखिए इसके लिए एक example लीजिए मान लेते हैं कि हमने एक example में लेते हैं कि मैंने एक machinery खरीदा that is rupees 1 lakh installation करवाया that is 20,000 एक ना word और होता है मैं लिखते लिखते बीच में बोल रहा हूँ erection erection क्या होता है उस assets के जहां पर रखते हैं वहां के लिए space को बनाना है उसे क्या बोलते हैं erection बोलते हैं machinery के लिए मैं आपको दिखा भी देता हूँ आपको पता चल जाए नाम परिशान करेगा नहीं तो erection आप देख रहा है यह बड़ी बड़ी machine होती है तो erection का मतलब जो इसका structure बनाया जाता है उपर shade वगरा डाला यह सब करा यानि सिर्फ उस machinery के आप देख रहा है यहाँ पर इसी machinery के लिए proper यह काम चल रहा है यहाँ पर इसी machinery मतलब कुछ ऐसे assets होते हैं उसके लिए अलग से proper room जैसे generator है बड़े बड़े देखे होंगे तो ऐसा नहीं कि आपके बड़े वाले generator उसके लिए अलग से space, अलग से room, अलग से घर भी बनाते है generator room भी अपने सुनाओगा तो that's room क्या है हमारा erection है वो तो वो भी assets का party माना जाता है और उसे assets में जोड देते हैं तो ये सारा का सारा जो दिखाया जा रहा है ये machinery के लिए तो ये किसका part सासर? erection कई बार सवाल में आएगा erection तो उसी के अंदर add हो जाएगा हाला कि मैं इसी में लिख देता हूँ erection 30,000 commission paid 20,000 scrap scrap value 50,000 useful life sir 10 years ये सवाल है और आपसे बोला गया calculate depreciation calculate depreciation आपको depreciation निकाल करके बताना है बड़ी सीधी सी बात है चली आईए calculate depreciation की बात करें तो कैसे निकालेंगे depreciation इसी के side में कर लेते हैं depreciation is equal to सबसे पहले cost लेंगे फॉर्मूले के सबसे तो cost के MRM machinery की एक लाग इसके अंदर प्लस कर देंगे सर क्या प्लस करने वाले हैं इसमें हम erection installation जो भी है तो मैं 81 जोड देता हूँ ये भी प्लस करने वाले हैं ये भी प्लस करने वाले हैं और commission भी प्लस करने वाले हैं तो 30 और 20 पचास और 20 शायद इधर कुछ दिक्कत आ दिया है सत्तर ठीक है न इसके बाद minus scrap value सर scrap value divided by divided by useful life useful life कितनी है 10 है तो आप इसको total करेंगे तो 1,70,50 मैंनस करेंगे 1,20,000 और 1,20,000 में से फिर 10 से divide करेंगे तो that is 12,000 12,000 ठीक है तो ये था हमारा एक depreciation निकालने का तरीका clear है यहां तक देखिए पहले कोई दिक्कत यहां तक समझ में आ रहा है या नहीं जब आपको rate नहीं given होगा तो आपको इस process से जाना पड़ेगा कि कैसे करें ठीक है अब अगर rate given होगा तो normally निकाल लेंगे depreciation जब कभी भी लगता है तो हमारे assets की value में कमी आ जाती है ठीक है न तो depreciation लगाने की journal entry यहां पर मैं कर देता हूँ journal सबसे पहले number entry बात करें depreciation लगाने की journal तो लगेगा हमारा depreciation account debit to machinery to machinery sir being क्या लिखोगे being depreciation charge on machinery सेफ यही तक खतम नहीं होगा एक और entry हम करते हैं जब P&L में transfer करते हैं तो entry होता है हमारा profit and loss account debit to depreciation यह है profit and loss account में transfer करने की entry sir amount क्या आएगा यहां पर amount आएगा जो भी amount है whatever मान लेते हैं 10 अजा यह हमारे दो entry हो जाती है यानि depreciation लगाने की बात करें तो यहां पर क्या है के एक तो depreciation जब लगाएंगे तो depreciation debit होगा क्योंकि खर्चा हो और assets कम हो रहा है इसलिए credit हो गया आ रहा है दूसरा depreciation पीएंडल में भी दिखाते हैं आपने देखा होगा जब हम question कर रहे थे तो तो पीएंडल account debit हो जाता है debit side में जाता है और two depreciation यह overall हमारा entry बनता है कि इसका depreciation चार्ज करने का कई बार examiner पूरे सवाल में कह सकता है आपको कि आप pass necessary journal entry तो journal entry भी करने के लिए prepare रहना है कि किस तरीके से किया जाएगा पहले यहां तक देखिए कोई दिक्कत है तो बताईए फटा फट से इसको note कर लिजिए एक बारा फिर मैं noting के लिए proper timing दे रहा हूँ noting कर यहां तक पटा फट हम second class property plant equipment और मैं साधारन सब्दों में बोलू भईया यह कुछ नहीं है सरिफ है depreciation तो depreciation की second class क्योंकि college के अंदर बच्चों को यहीं बताए जाता है सो उसने कुछ नया है तो इसलिए मैंने नया word यूज कर लिया permit वही है 11 class वाला लेकिन जब मैं 11 class वाला बोलता हूँ न तो दो तरीके के बच्चे हैं कि कुछ बच्चे सोचते हैं कि फिर भी कुछ तो difference है कर लेते हैं कुछ बच्चे सोचते हैं 11 class वाला बोली रहे हैं तो छोड़ो हटाओ इसको देखके क्या फायदा थे तो ये गलती नहीं करना मैं सरिफ ये इसलिए बोलता हूँ कि ये 11 से related है या ये असान है ताकि आपको पिछले concept से याद रहे है लेकिन अगर 11 वी में होता और first year में होता थोड़ा तो फरक रहेगा ना तो उस थोड़े फरक के लिए आपको मुझे zero से कराना पड़ता क्योंकि बहुत सारे बच्चे online में ऐसे भी होते हैं जो कि क्या पढ़ रहे होते हैं सर जो कि science stream के होते हैं उन्हें admission नहीं मिल पात हों आपका भी बिल्कुल basic से ही चल रहे हैं तो जितना आपको आता है well and good उसको स्रिफ आप remind करिएगा और जो नहीं आता उसको अच्छे से समझ के noting भी कर लेजिएगा सर ये है हमारे depreciation account depreciation account हाला कि मैंने गलत लिखा यहां शब सर depreciation कर रहे हैं लेकिन इसका account का नाम होता है fix assets आप समझ के करिएगा क्या नाम है सर fix assets fix asset account और fix assets में भी tangible सरिफ tangible का मतलब मैंने बताया था जिस पर depreciation लगता है उसी का account बनाएंगे ना depreciation किस पर लगता है हमारे depreciation लगता है fix assets और fix assets भी कौन सा tangible जिसकी life finite हो ऐसा नहीं कि आप land पे भी depreciation लगा दोगे ऐसा हमने देख लिया था तो उसकी बात करते है fix assets में कौन-कौन सा होता है plant and machinery हो सकता है motor car हो सकता है आपका सिर्फ building हो सकता है land and building चलेगा land and building के अंदर क्योंकि building वाले portion पर depreciation लगता है लेकिन land वाले portion पर depreciation नहीं लगता कई बार सवाल पूछा जाता है कि आप depreciation land पे क्यों नहीं charge करते comment या फिर is our depreciable assets comment or not इस तरीके से क्या land हमारा depreciable assets है या नहीं है comment करिये तो जबाब है sir नहीं है तो comment का मतलब सिर्फ no या yes लिख देने से नहीं चलेगा उसके पीछे logic और reason भी देना पड़ेगा कि according to as10 depreciation will be charged on the fixed assets which life is finite और tangible विसाथ के साथ ये सारी बाते आपको लिखनी होगी वाँ sir अगर fixed assets है ये fixed assets से समझिएगा ये fixed assets है sir तो fixed assets तो हमने सुना है और हमने जाना भी है कि sir fixed assets के अंदर क्या sir fixed assets के अंदर fixed assets हमारा debit होता है और debit का मतलब अगर मैं इसके अंदर कोई चीज भी minus करूँगा तो that is credit हो जाएगा मैं इसको सही सही लिख देता हूँ काम की चीज है आपने ग्यारवी क्लास में सीखा है अब ग्यारवी में कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं तो मैं बता देता हूँ कि fixed assets जो होता है na sir fixed assets हमारा होता है debit fixed assets होता है हमारा इसका balance debit सर अगर इसका balance debit है तो simple सा rule account का rule है यह rule क्या कहता है जब कभी कोई debit होता है तो अगर इस debit जबह उक्ररणित साइड में कुछ लिखा तो मतलब आप बताओ चाहे ना बताओ अकांट सो रूल के इसाफ से यह तै हो जाता के मैंनश कर दिया अब हमारे पास के एक सप्वास है तो सर इसके अंदर इस साइड क्या रहता है हमारा debit और इस side क्या रहता है sir credit रहता है ठीक है अब अगर मैं बोलू कि बढ़ाना है assets को plus करना है तो plus करने के लिए आपको किस side लिखना पड़ेगा debit side में लिखना पड़ेगा मैंने बोला assets को घटा देना है किसी reason की वैसे तो क्या करना पड़ेगा credit सर बढ़ाने का कोई logic है कि आप कुछ points बता सकते हैं बढ़ाने बिल्कुल आप purchase करिये बढ़ जाएगा मैंने machinery का account बनाए एक machinery खरीदा किदर लिखूँगा फिर एक और खरीद लिया फिर एक और खरीद लिया debit side होगा एक तो यह logic है घटाने का logic मैं बता हूँ तो सर सेल कर दो आप बेच दो तो जैसे ही बेच होगे तो आपका assets घट जाएगा तो किस side आने वाला है सर credit side आने वाला है second और third मैंने second लिख दिया है इसको one करना चाहिए यानि सर first second part क्या है सर second part होता है sale के अलाबा और क्या होता है depreciation अगर किसी assets पे depreciation लगाओगे तो उसका value automatically reduce हो जाएगा यह हमने शुरू बच्पन से यही सीखा है तो अगर मैं बोलू किसी assets पे depreciation लगाना है तो किस side लिखना होगा credit side लिखना होगा debit side नहीं और क्या हो सकता है सर और हो सकता है तीसरा reason आपका loss हो जाएगे न तो भी आपको credit side ही लिखना है और अगर आपको profit हो जाएगे न तो आपको debit side लिखना है machinery बेच दिया credit side loss हो गया credit side depreciation लग गया credit side assets खरीद लिया debit side profit हो गया debit side ठीक है और अगर मैं कहूँ कि मेरे assets के अंदर increment लग गया increment का मतलब सर, revaluation कर दिया मैंने assets में और मेरा पहले 5 लाग का machinery था अब 6 लाग का हो गया तो बढ़ी गया ना, किदर लिखोगे, debit side मैंने कहा कि मेरे 5 लाग का assets था, मैंने इसको revaluation करके 4 लाग रुपे कर दिया तो एक लाग रुपे किदर आ जागा है, credit side तो सबसे पहले fundamental आपका तो clear हो गया कि इधर से कुछ बाते होगी और इधर से कुछ बाते होगी, यहां तारीक होगा, यहां भी तारीक होगा particular date सेम चल रहा है, यहां LF की कोई जगह है, नहीं है इसको account के अंदर, चलिए सर मैं format बना दू, तो यह account जो शुरू होता है हमेशा depreciation कब charge होता है, सर depreciation जो charge होगा हमेशा charge होगा end of the year में, end of the year सर साल के अंत में हमेशा depreciation charge होता है, इसका यह तो पता ही था सर लेखिन साल कान then 2 हो सकता है क्या, क्या घो सकता है या तो हो सकता है आपका 31 3 से या फिर 31 12 से, सर हमें कैसे पता चलेगा कि यह 31 3 वाला है यह 31 12 वाला है तो question में या तो given होगा number one part या तो आपको क्या होगा questions के अंदर given होगा, given है तो समस्य है खतम, क्या सोचना फिर या फिर आपको पता करने के लिए अगर मैंने ऐसे लिखा ना, मसिंडरी अकाउंट बनाओ 12 13 हाइफन 13 14 हाइफन, आपका 14 15 हाइफन, कुछ ऐसे यानि डबलिंग में येर है, 12 13 13 14 तो इसका मतलब ये मार्च वाला है अगर मैंने आपको कहाना कि आप बनाओ 2012 2013 2014 तो सर ये December वाला है, तो यानि अगर आपको बोल दिया तो, well and good नहीं बोला तो ऐसे आपको दिमाग लगा के पता करना होगा कि इसका year ending कब हो होगा, ठीक है, समझ में आया बात आपको तो इस वाले केस के अंदर मैं लिखी देता हूँ सर इस वाले केस में कब होगा सर इस वाले केस में होगा हमारा March में और इस वाले केस में कब होगा December में, वैसे examiner आपको हर बार देता है, नहीं देता तो ये concept हम follow करके चलते हैं अब ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, आपका जो इच्छा करे लगाओ, नीचे note डालो, आपको पूरे marks उसमें मिल जाएंगे, सर यानि सर year end होता है, क्या machinery के उपर assets के उपर depreciation हमेशा पूरे साल का लगेगा, जी हाँ हमेशा पूरे साल का लगेगा, लेकिन कुछ assets हैसे भी हो सकते, जो साल के बीच में खरीद होगे, तो उसमें उसके according लगाना पड़ेगा, एक शब्द इस्तमाल होता है, इसके अंदर सर क्या? एक शब्द इस्तमाल होता है, put to use बड़ा नाम बेकार साई है, put to use लेकिन सिंपल से सब में बोले तो भाया, जिस दिन इस्तमाल करना स्टार्ट करेंगे assets को, उसी दिन से depreciation लगना चालू होगा, मैंने नया mobile phone खरीदा, मेरी company के लिए assets था, मैं एक जनवरी को लेके आए, नये साल पे मैंने पूरे जनवरी depreciation, मैं यूजी नहीं किया, packet रखा पड़ा है, फरवरी, मार्च, अपरेल, अपरेल में मैंने खोला, फिर मैंने use करना चालू किया, तो put to use कब हुआ, मैंने इस्तमाल कब से क्या, अपरेल, तो अपरेल से लेके हम depreciation उस पर charge करना चालू करेंगा, उसका word होता है put to use, यानि जिस दिन आपने assets को खरीदा और जिस दिन put to use किया, तो depreciation कब से चालू होता है, put to use, put to use का मतलब क्या है, जिस दिन हमने इस्तमाल करना शुरू कर दिया, ठीक है, और इस्तमाल करना शुरू करने से मतलब क्या होता है, आपने packing भी खोल लिया, तो मान लिया जाता है कि आपने क्या करना start कर दिया, इस्तमाल की भी packing खोल के आपने on तो किया ही होगा, ठीक है न, simple सी बात है, तो उस दिन से इस्तमाल चालू हो जाएगा, तो एक word या था put to use, एक word इसके अंदर ये भी बोला जाता है हमारा बार-बार, के sir, जिस साल assets बेचा गया, उस साल depreciation नहीं लगाना, तो इसका मतलब जब machinery बिक रहा होगा, तो उस साल बिकेगा, तो उसके उपर हमें depreciation नहीं लगाना है, मैं आगे-ागे question में बताऊंगा, लेकिन कुछ words में पहले ही आपको clear कर देना चाता हूँ, कई बार बोला होता है कि जिस साल खरीदा है ना, चाहे कभी भी साल में आपने खरीदा है, उस पूरे साल का debt लगाओ, तो मान लेते हैं, आपने 6 मैने में के use कराई assets को, लेकिन आपको फिर भी कितने time का depreciation लगाना होगा, पूरे साल का यानि सवाल जो कहता है, उसके हिसाब से चलना होगा आपको, तीसरा point कई बार बोलता है कि हमारा एक truck था, accident हो गया, accident वे insurance claim वालों ने मुझे इतना पैसा दे दिया, तो हमारा truck मान लिया जाएगा, बिक गया है, एक लाख रुपे का truck था, insurance claim वालों ने 80,000 रुपे दिये हैं, तो मैं मान लूँगा कि मेरा truck जो था, एक लाख का था, और मुझे बदले में कितना मिल चुका है, 80,000, जो claim मिलता है, वो sale माना जाएगा, 80,000, और मेरा loss हो जाएगा, 20,000, loss किदर जाएगा, बताओ, credit, और जो बिका है, वो भी जाएगा, credit side में जाएगा, और इसके उपर जो भी depreciation लगाना वो भी होगा, कई बार जब assets को बेचेंगे न, तो बीज में mediocre होता है, broker होता है, जिसे हम में जो बच्चे virtual classes में है, जो देख रहे हैं, उसको लिख लीजिएगा, क्योंकि आने वाले questions के अंदर आपको ये सारी बाते डिखने को मिलेगा question के अंदर, मैं पहले ही बता दूँ, तो अब जब हम commission देंगे या brokerage देंगे, sale में तो उसे minus करके net वाला part हमें क्या करना है, यहाँ पे, इस्तिमाल करना है, बड़ी सीधी सी बात है, कुछ एक word थे, जो कि मैंने आपको clear कर दिया, sir, यहाँ पे मैं December को follow कर रहा हूं, कैसे 1-1 2020, sir, assets खरीदा, तो क्या लिखेंगे, sir, to bank, या फिर क्या लिख सकते हो, cash, उधार खरीदा तो name, उधार खरीदा तो अब कई बार ऐसा होगा, पुरानी मशीन है, कौन सी मशीन है, old, तो अगर old वाला हुआ तो, अगर old मशीन हुआ तो उसके लिए शब्द इस्तमार करेंगे, balance, bd, कब, old वाले के लिए, ठीक है, यह सारे word देख लो, bank से खरीदा तो bank, check से खरीदा तो भी bank, cash में खरीदा तो cash, उधार खरीदा तो जिस से खरीदा राम मोहन सीता गीता उसका नाम, और अगर आपका क्या given है इसमें, तो to balance be declared है यहां तक, ठीक है कब लिखना है, अब इसके बाद मान लेते हैं कि मैंने एक मसीनरी और खरीद लिया, मैंने एक मसीनरी खरीद लिया, ठीक खरीदा मैंने कब, मान लेते हैं कि 36 को खरीद लिया 36 को मैंने खरीद लिया machinery और मैंने एक bank से खरीदा तो उसके लिए फिर से क्या word इस्तमाल करूँगा यानि सर जितनी बार खरीदते जाओ और two bank two bank लिखते जाओ अब हमारे पास पहले साल को अगर मैं close करूँ तो first year हमारा ये है है ना first year ये है first year के बाद depreciation लगना तरह है कब लगेगा depreciation 31 बारा और 31 बारा तेरा कहां से हो गया है 31 बारा by लिखेंगे by depreciation number one पे और same by depreciation number क्योंकि हमारे पास दो assets है एक assets number one एक assets number two depreciation number one और two one के उपर depreciation लग जाएगा यहाँ पे लिखेंगे two के उपर depreciation लग जाएगा यहाँ पे लिखेंगे फिर इनको total कर लेंगा एक हाइपोतिकल हम क्या करते है एक example ले लेते है कि sir 10 रुपे और 15 रुपे total कितने होगे sir 25 रुपे के ऐसा example ले लेते है जिससे clear हो या फिर थोड़ा amount बढ़ा दे नहीं ठीक है चलो चलने दो तो यहाँ यही total पहुंच जाएगा sir 25 रुपे यानि sir जो यह total है इसी total को इधर shift कर देंगे 25 रुपे और depreciation 1 और 2 माल लेते हैं यह depreciation 2 रुपे का यह 3 रुपे का जो बाकी बचता है ना उसको क्या लिखेंगे by side में by balance balance cd sir balance cd में कितना होगा sir 20 रुपे होगा balance cd में कितना होगा 20 रुपे कब 31 12 संच मैरे यह बात पहला साल क्या हो गया हमारा complete पहले साल में क्या था हमारा depreciation भी आ गया अब इसी balance cd को हम यहां लेके आएंगे 1,1,21 और इसको क्या लिखने वाले है two balance sir सवाल ना आपका एक नहीं आ सकता सवाल जो होगा एक साल का नहीं आ सकता सवाल आपका दो या तीन साल के बीच का आएगा तो मेरा एक साल complete होगे अब दूसरे साल में एंटर कर चुके और ये 20 रुपे as a tease यहां आ जाएगा हमारा ये तो मैं cross लगा रहा हूँ format के लिए माल लेतने हैं कि एक और machinery हमने खरीद लिया अब आप ध्यान दखिएगा ये वाला जो डैप लगाए ना लेते हैं कि मैंने खरीदा 10 रुपे का इसके बाद देखा जाए तो depreciation depreciation लगाने की बारी आगे तो depreciation कितने पर लगने वाला हमारा अब एक पे भी लगेगा और दो पे भी लगेगा और तीन पे भी लगेगा यानि depreciation हमारे कितने पर लग गए तीन पे और कब लगने वाला date क्या होगा 31 यानि सर एक बात तो तैय हो गया मसींदी कभी भी खरीदो उससे मतलब नहीं depreciation साल के end में ही लगाया जाएगा चाहे कुछ भी हो जाए यहां तक बात क्लियर होगई आपको माल लेते हैं यहां पर depreciation है एक रुपए एक रुपए और तीन रुपए मैं एक अपना ही यहां पर example ले रहा हूँ ऐसा नहीं बोले सर कैसे लगा रहे हो कहीं ज़्यादा कहीं कम वो चीज़े दिमाग मत लगाना है यहां पर मैं अपना एक ऐसा ही example ले लेते हैं तो total हो जाता है हमारा यह 30 रुपए और इस 30 रुपए को उठा के कहा कर देंगे सर इस side कर देंगे 30 रुपए और इस 30 रुपए में से क्या करेंगे 3 और 2 पांच 5 माइनस करेंगे तो कितने बच गए 25 और इस 25 रुपए को क्या नाम देंगे by balance cd by balance cd cd हमेशा साल के end का data हैगा साल के end का अब वो March भी हो सकता है और December भी वो मैंने बता दिया वो कैसे पैचानेंगे वो भी बात कर लिए अब बात करते हैं सर 1,1,23, नहीं, 22 2 balance 2 balance bd कितने हो गए सर 25 रुपए ठीक है ना अब इस साल मैंने क्या करा एक machinery बेच दिया जितने बच्चे live में बताईएगा इस साल मैंने एक machinery बेच दिया सर इस साल एक machinery बेच दिया किधर दिखाएंगे हम अब live में जो बच्चे वो भी बताए फटा फट machinery बेचा है मैंने मैंने समझाया नहीं है किधर लिखना है बड़ अगर starting logic clear है ना आपको तो आपको पता चल जाएगा machinery बेचा है debit में लिखे है या credit में बताईए फटा फट जितने बच्चे offline में सबको clear है कहा है चलिए live वाले बच्चे बतादो फटा फट credit side credit side बिल्कुल सही यारी आपको concept clear है कि credit side लिखेंगे तो buy side में लिखेंगे लेकिन जब खरीद रहते तो bank होगा और जब बेचेंगे ना तब भी हम bank की लिखेंगे और bracket में लिख देंगे sale ठीक है ना bracket में sale लिखेंगे क्या bracket में sale लिखना mandatory आपके इच्छा है लिखना चाहिए नहीं लिखना चाहिए कोई ज़रत नहीं है कब बेचा है वो तारीख आएगा माल लेते हैं मैंने 36 को बेचा है ठीक है 36 को बेचा है तो 36 का तारीख आ गया अब जो मसीन बिका है उसका भी depreciation लगाओ क्यूंकि आपने छे महीने तो यूज की है ना तो उसका depreciation by side में कौन सा बेचा है ये भी सवाल में मेंशन होगा मैंने पहले वाले को बेचा है तो मैंने पहले वाले को बेच दिया कितने का बेच दिया सर 5 रुपए का और उसके उपर depreciation जो लग गया वो कितने का लग गया एक रुपए का example तर यह भी कब होगा 36 यानि सर डेपरिशेशन तो आपने बोला साल के एंड में लगेगा लेखिन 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 यहां पर एक चीज है कि अगर हमारा acid साल के बीच में बिखता है तो उस पे depreciation साल के बीच का ही लगेगा बड़ी सीधी सी बात है आपके यह ठीक है और सर बाकी के तो बच गए ती दो machinery आपके M1 M2 M3 इसके उपर depreciation लगेगा लेकिन लगेगा कब बताओ date बताओ साल के end में लगेगा कब 31, 12 और यहाँ भी 31, 12 बाय depreciation मान लेते हैं कि यहाँ पे दो रुपे लग गया और यहाँ भी दो रुपे लग गया depreciation सर फिर से हम इसको vegetables टूटल कर लेंगे टूटल कितना आ गया सर ए 25 रुपे और यह भी टूटल कितना आ गया 25 minus कर देगे, तो 10 रुपे तो कितने बचे, 15 रुपे balance बचिया, ंसे बोलेंगे buy balance, balance cd, 15 रुपे, अब मैंने बोला 3 सालों का बना היya, तो सर 1 साल, 2 साल, 3 सालों का बना दिया, लेकिन last में एक काम आपको करना है, 2 balance BD करके छोड़ना है आपको और 25 रुपए करके बस छोड़ देना है इसको ऐसे नहीं भी छोड़ते तो कोई बुरह नहीं हाँ 15 रुपए बस आपको ऐसे लिख के छोड़ देना है जरूरी नहीं है mandatory तो 15 रुपए क्लियर है चलिए कुछ बच्चों को साइद नीचे पॉइंट ना दिखे तो मैं इसको उपर कर देता हूँ यह particular एक format है चाहे question SLM का हो चाहे question WDV का हो चाहे question कितना भी advance हो आपका अगर depreciation का यह वाला method रहेगा जिसके अंदर हम account में से minus करते हैं तो यही account बनने वाला इससे उपर कोई account नीए सवाल के अंदर सबसे बड़ी problem क्या होती है आप calculation और date के अंदर थोड़ा सा ध्यान नहीं देते जिसकी वज़े से create होता है हमारा confusion और जैसे confusion create हुआ सवाल हो जाता है गलत या तो हम सवाल ठीक से नहीं पढ़ते है किस पर depth लगाना है नहीं लगाना या फिर हमने क्या करा date को गलत measure कर दिया पांच महने के जगह पर तीन महने का depreciation चार्ज कर दिया या फिर minus plus में बाकि समझने में किसी बच्चों को किसी को doubt है format में दो किसी को doubt clear ये था हमारा format जल्दी जल्दी note कर लिजे उसके accordingly चलिए मैं पढ़ देता हूँ सवाल को क्या कहता है ये सवाल और इसके अंदर ना accounting करने से ज़्यादा important है इसका working note कुछ किताब के अंदर working note account के अंदर ही करते हैं और कुछ बाहर करते हैं तो मैं बाहर करना आपको prepare करूँगा क्योंकि सवाल बढ़ा होगा तो बाहर ही होगा अंदर छोटे सवाल होगा किया जा सकता है कहता है एक जनवरी 2017 को एक मसीनरी खरीदा आपका कितने का 20,000 रुपे का फरजाना से एक मसीनरी खरीदा नए फरजाना ने खरीदा एक जनवरी 2017 को अब कई बच्चे न इस line को फड़कर decide कर लेते यह तो इसमबर में बंद होगा पहली line से क्या decide कर लेते हैं वो इसमबर में हाला कि यह सवाल इसमबर में बंद हो रहा है ऐसा नहीं होता आप सवाल आएंगे आप देखना तो सर एक जन्वरी को M1 खरीदा इसमें तो मैं ऐसे लिखना इसको M1 खरीदा एक जन्वरी कितने का खरीदा सर 20,000 का पहले मैं लिख लूँआ पूरा कुश्चन अब कहता है कि मसीनरी वॉस पर्चेस बाई फरजाना नाम दे दिया तो क्रेडिट में ही है ठीक है न एक जुलाई को एक एडिशन और मेड किया टू दा एक्सेंट ओप 4,000 यानि एक जुलाई को एडिश एक बात ध्यान रखिएगा आपका एडिशन का मतलब उसी मसीनरी में भले ही कोई पार्ट जुड़ा हो या उसी मसीनरी से भले ही कोई पार्ट निकाल के बेचे तो आपको लेखिन समझने के लिए कैलकुलेशन के लिए दोनों को अलग-अलग मानना है जैसे मान लेते हैं क कम्प्यूटर तो पूरा इसेंबल है मैंने मोनीटर बेच दिया तो मुझे मोनीटर को सुरू सही अलग करके उस पर डप्रीशेशन लगाना पड़ेगा ताकि एक्चुल सेल्स वैल्यू हमें वहाँ पे पता चल पाए ठीक है ना ऐसा नहीं कि इसका पार्ट है उसमें उननिस में कितने का पच्चिस सो साथ ये कैसा वैल्यू है चलिए तीस जून दो हजार बीस में मसीनडी ओर इसनल वैल्यू विच वास बतिस सो रुपए जैन सत्रा में वास सोल्ड चॉबिस सो रुपए फरजाना क्लोज हर बुक्स 31 दिसंबर एवरी यर यहां से एक बात अगर यह लाइन ना भी देना हमें तो नीचे देखे क्या कहता है इसके बाद कहता है बुक्स फरजाना डेप्रिशेशन चार्ज टेन पर्सेंट औरीजनल कॉस्ट में 30 सरो इसनल कॉस्ट में कौन सा होता है याद होगा SLM जो कि हमने पहले देखे थे तीनों नाम भी देख लिये थे बिश्टम बेश्टम तो इसका अब देखो ध्यान देना अब हमें तीन मसीनरी है कहता है एक मसीनरी बेच दिया और उसकी कीमत कितनी थी 32 जिसको खरीदा गया था कब सर जिसको खरीदा गया था आ इसका पार्ट बीचा है यानि उसने इस पार्ट को हम स्टार्टिंग से क्या कर लेंगा भाईया सेपरेट क्यों सेपरेट कर रहे हो सर क्योंकि इसमें से एक पार्ट भी का है कहता है इसका एक पार्ट था जिसकी कीमत कितनी थी 32 इसको बेच लिया तो हम इसको अलग लेके चलेंगे बाकी जो बच गिया कितना बच गिया 16-800 ये वाला पार्ट नहीं भी किगा तो इसको हमाल अगले के चलने वाले हैं स्मझ रहें काहनी मैं कैसे इलग कर रहा हूँ इसके बाद कहता है सर इसको हमने बेचा कितने का जाके 2400 को और बेचा कब किस तारिक पे बेचा इसको हमने कब बेचा भाई 30 जून 20 में तो इसको हमने बेचा 30 जून सवाल के लिए रहा आपको यानि सर एक मसीनरी खरीदा उस मसीनरी का एक हिस्सा हमने बेच दिया 30 जून 2020 में खरीदा था हमने कब एक जन्वरी 2017 में एक और मसीनरी खरीदा इसके साथ कोई बेचने उचने वाला पंगा नहीं है हमें depreciation कितने 20 तक complete करना है यहां data तयार करना है कहानी वही है सेम सर यहां date particular amount date अब सर यह कौन सा account बनाओगे क्यूंकि यह खरीद बार बार क्या रहा है machinery तो यहां लिखोगे और इधर debit और इधर credit चलिए सर खरीद लेते हैं फटाफट अब हाला कि आपने खरीदा तो है एक एक सत्रा में टू बैंक दो टुकडे में मैंने बाटा जरूर है लेकिन यहां 71 दिखाई है अब 20 अब working note कर लेते हैं इस पर डैप लगेगा पूरे साल का लगेगा सर 320 इस पर भी डैप लगेगा सर पूरे साल का लगेगा सर यह डेट जो आ गया ना यह आ गया एक एक अठारा गया इसमें सोरी सोला सो असी लगेगा यह डेट आ जाएगा क्योंकि यह डेट है एक एक सत्रा तो यह आए गया एक एक अठारा है ना डेप्रिशेशन साल के एंड में लगा क्या अगला दिन आ जाएगा माइनस आप करेंगे फटा फट क्या आता है एक एक अठारा कितने 2880 यहां माइनस करें 15120 सर फिर से डेप लगेगा इस पर 31 तारीक को डेप लगने वाला 31 12 को फिर से SLM है that's why 320 220 पताईए 2560 यहां गया एक एक 18 के बाद 19 बेचा तो 20 में है 31 12 को फिर से डेप लग जाएगा 320 22 40 फिर से यह आगया एक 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 बीस अब सर हम ना एक एक बीस जो आया है ना हम डेपरीशेशन जो है ना एक एक बीस 31 12 तक नहीं लगा सकता है अपन ने बीच में बेचा है 36 को तो सर 36 का डेपरीशेशन लगाएगा तो कितने महिने का लगेगा मात्र छे मैने का तो 320 का आदा कितना होता 160 इसको थोड़ा हम इधर सिफ्ट कर देते हैं जब तक working note बना रहे हैं फिर बाद में इधर सिफ्ट कर देंगा ठीक है आपको पढ़ने के लिए अभी accounting नी कर रहे है working note बना रहे है चलिए थोड़ा अराम से करते हैं इसको नीचे ले के चलो और इस assets को भी उठा के नीचे लिए आते हैं सर चलिए सर 19 है न देखेगा इधर देखेगा आप छोटा कर देंगा थोड़ा ठीक है सर कितने बने हैं 2000 और सवाल चिला चिला के कहता है इसको बेच दिया कितने का 2400 का तो इसने इसमें क्या कमा लिया Profit या यए Loss सर, यहां पे हो गया हमारा Profit कितने का 320 या नी, depreciation यह कमा लिया इसने Profit और यह bank से sold पहले पार्ट में किसी को ड़ाउ दूसरे पार्ट की बात करते हैं फिर से depreciation लगेगा 31, 12, 18, 1680, 440, 11, 18, 19, 31, 12, 20, 19, फिर से 1680, 11, 760, यह आगया एक, एक, बीस, फिर 31, 12, 20, लास्ट, कितने, दस अजार, एक और जीरो, हम बाद में इसको बस shift करेंगे, यहाँ पर पहले हम calculate कर लेते हैं, ठीक है, थोड़ा space बना लेते हैं, इसको इधर कर लेते हैं, अब इस पे चालू करते हैं, सर, depreciation, इस पे लगेगा depreciation 31, 12, 2017, 18 नहीं, वो तो मार्च वाले में जाते हैं, 17 ही रहेगा, सर, 6 महिने का depreciation count करोगे, तो 10% के हिसाब से यह बनता है, सर, 200 रुपे, तो कितने आएंगे? 3800, हाँ, ठीक है, 11, 2018, फिर डैप लगेगा 31, 12, 2018, डैप अब कितना लगने वाला है? 400, कितने बचेंगे? 3400, 11, 2019, अब क्या आएगा, सर, 31, 12, 2019, कितने लगेंगे? 400 रुपे, बचे कितने? 3000, अब डेट आएगा, 11, 2020, इसके बाद 31, 12, 2020, डैप लगेगा कितना, सर, 400 बचे कितने? ये भी कैलकुलेट कर लगे, लास्ट रह गया, ये तो कम लगेगा, 31, 12, 2019, कितने महीने का? एपरेल में खरीदा 9 महीने का, तो 9 मंत का निकालो, कैसे निकालोगे? सर, 9 मंत का निकालेंगे 2560, इन्टू 10%, इन्टू 9 बाइ 12, इन्टू 9 बाइ 12, कितने? 190, 192, माइनस करिए, एक एक बीस, 2368, इसके बाद 31, 12, 20, 21, माइनस, वाई 10%, 21, 12 कैसे आया? फिर से 9 महीने का निकाल दिया गया? 10 बार आएगा, 206, अच्छा, पहले 256 आएगा ना, फिर आएगा 21, बार, अब एक चीज ध्यान देना, बच्चे कई बार यहां भी कन्फ्यूज होते हैं, कि सर अगर बताया है ना हो कि कब तक बनाना है? सवाल यही नहीं हमें बतारा चाहता कि कब तक बनाया है? तो आपको याद रखना है, लास्ट एक्टिविटी जब भी बोला जाए, जैसे कि यहां पर लास्ट एक्टिविटी चल रहा है 2019 या 20 तक तक तो बोल दिया, अगर इसमें बोलता है नहीं कि आपको 17 से 20 बनाना है, तो लास्ट एक्टिविटी खरीदने की कब हुई है? 2019 में, और बेचने की एक्टिविटी कब हुई है? 2020 में, तो लास्ट एक्टिविटी 2020 की है, तो उस साल को कंप्लीट कर देंगा, भीया तुमने नहीं बताया है, तो हम मान के चलेंगे कि यहीं तक ही बनाना है, समझ में आई बात आपको? नहीं आई समझ में बात, अगर के अंदर ये ना बोला जाए कि कितने सालों का बनाना है, तो आप देखना लास्ट क्या काम बताया है कुश्चन में, देट के इसाब ते, उस साल को बस कंप्लीट करना है, शुरू से लेके उस साल तक का, जैसे मेरे वाले सवाल में, इस वाले सवाल में मैं तो कहता हूँ, आप दे भाई तू, मैं खुद बता दूँगा, नहीं है डेट, तो मैं चेक करूँगा, यार डेट तो है नहीं, कितने सालों का बनाना है, तो 2020 में भीका है, तो इसी साल को कंप्लीट करके छोड़ते हैं, यानि कब तक बनेगा 3112 2020 तक का, ये छोटी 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 तक ये सब देते नहीं पेपर में, फिर बच्चा बोलता है, डेट नहीं दिया, कुश्चन गलत आ गया, ये हो गया, वो हो गया, चलिए, पहला खरीद लिया एसेट्स, अब दूसरा एसेट्स भी इसी साल खरीदा है, एक साथ को, टू बैंक से, कितने का खरीदा है, देख ये, ओके, ये गलत हो गया, एक साल का, और बड़ी सीधी से बात है, और इसको हटा देते हैं, बात बन गई, और डेट चेंज कर देते हैं, 19 19 20 20 ठीक हो गया ठीक है चलिए सर तू बैंक वैसे इसमें फरजाना है क्या नाम है इसका हाँ फरजाना है तो मैंने बैंक अजम्शन लिया है जायतर कुश्चन में होगा तो आप यहाँ पे सिर्फ फरजाना लिख सकते है ठीक है दो मसीन्री हो गया डेप्रीशेशन भी दो पे लगेगा लेकिन अब यहाँ पे बाई डेप्रीशेशन लगाने में कुछ बच्चों को दिक्कत हो सकता है डेप्रीशेशन लगा 31 को सर डेप नमबर वन पे दो डेप्रीशेशन लगेगा कौन कौन सा सर 1 के उपर 2 depreciation लगने वाला है सर कौन कौन सा लगने वाला है ये दोनो ये दोनो अरे ये क्या होगा ये बनेगी नहीं बाता है अंडरलाइन कर लेता है एक ये और एक ये यानि सर 320 प्लस 1600 ये इस 2000 पहला साल हो गया अब बाय डेप्रिशेशन इस साल तो खरीदा नहीं इस मसीन को तो नहीं खरीदा तो इसे हटा देते हैं यहां से सर किसी काम का नहीं है पहले साल हमने एक ही मसीनरी खरीदा है वो डेट पहले गलत हो गया था इसलिए डाल दिया था पहले साल को कंप्लीट करते हैं थोड़ा जगह कंजिस्टिड है तो यह आ गया 20 और सेम इधर आ जाएगा और बाय डेप्रिशेशन बैलिंस अठारा एक अथ्यस बारा अब आ जाते हैं एक एक पे एक एक अठारा टू बैलिंस बीडी और फिर से खरीदा हमने एक साथ टू बैंक चाराजार अब फिर से एक एक त्थिस बारा को डैप लगेगा बाय डेप्रिशेशन डेप्रिशेशन नंबर वन पर दोनों पार्ट लगेगा तीन सो 20 तोला सो 80 जोड के और बाय डेप्रिशेशन नंबर तू तू पे कितना लगना है सर यह रहाँ दो सो रूप है चलिए दो साल तीसी मसीन थी तो बाद में खरीद है हमने तो बाइस और यहां भी बाइस उननेस हजार आठ सो इसको उपर सिफ्ट करते हैं थोड़ा चलिए बाइस बैलेंस बाइस में से बाइस हो गए यह भी डेट रहेगा 31 12 चलिए यहां तक क्लिएर है अगले पॉइंट पर आ जाते हैं सर 1119 2 बैलेंस बीडी और यहां गया 19,800 और इस साल एक और खरीद है तो 2 बैंक कब खरीद है हमने बैंक एक चार को कितने का पच्चिस सो कुछ था न पच्चिस सो साथ अब हमारे पास तीन एसेट्स होगे जिस पर डेप लगाना है बिका तो 20 में है तो अगले साल बिका है तो बाइड अप्रिशेशन नमबर वन तो फिर से 320 प्लस 1600 देट इस 2000 बाइड अप्रिशेशन नमबर 2 2 के उपर लगेगा अब 400 लगना चालू और बाइड अप्रिशेशन नमबर 3 3 पे अब कहां गया यह रहा 192 और इधर आजाएगा बाइड बैलेंस CD अब आजाते हैं एक एक बीस लाज साल है 2 बैलेंस PD 19 700 और फिर अब जो बेचेंगे पहले वो डेट तो बेचने वाला डेट की अगर हम बात करें तो हमने बेचा कब है सर बेचा है हमने 36 को तो हम बाइड साइड में इस्तेमाल करेंगे बाइड कितने का बेचा है कुस्चन में गीवन था सर यह 2400 32 वाला बेचा है और इस ताइम हमें क्या इसके उपर डेट भी लगा है सर बिलकुल डेट लगा है यहाँ पर देखिए 6 महिने के लिए डेट लगा है था हमने 160 अगर सवाल में कहता है इन दा इयर मसीनरी सोल्ड नो नीड टू चार्ज डेप्रिशेशन मतलब यह 160 नहीं लगता अगर सवाल में कहता है इन दा इयर मसीनरी परचेस डेप्रिशेशन चार्ज पूर फुल इयर तो जो हम यहाँ पर 6 महिने के लगा रहे हैं उसमें पूरे साल का लगता है इस बात का ध्यान लखना है आपको चलिए अब बात करते हैं इसको बेचने के बाद प्रॉफिट भी हो गया तो एक साथ को प्रॉफिट मैंने बताया था प्रॉफिट एन लॉस लिखेंगे और ब्रैकिट में लिखने वाले आप प्रॉफिट टू साइड में और 320 का अब डेप्रिशेशन बाकी पे लगा दो नुमबर थ्री पे लगेगा जो की है दो सो चपन यही हमारा और चोटा हो गया साइड टोटल कर लेते हैं बताईए कितने 20,000 बैलेंस CD 15 आपके किताब में भी आंसर होगा तो तसल्ली करिए एक बार एक सो है किताब में भी चेक कर लिए आप अब इसको किताब से ही बोल रहे हो अब यहाँ पे न हमें क्या करना है 1,1,21 में बस यहाँ पे यह लिखके कर देना है बैलेंस BD 15,192 तो यह सवाल बिलकुल बेसिक सवाल था ऐसा भी पेपर में आ सकता है और आपका पूरा डिटेल भी आ सकता है पहले बताईए इसमें कोई डाउट यह नहीं समझ मैं तो यह सवाल क्या था format को एक तरीके से कैसे fill किया जाता है उसके लिए तो अब फटा फट से यह सवाल हमारा last आज का सवाल था क्योंकि हमने बोला था ज्यादा लंबी आज क्लास लेंगे नहीं इसको नोट कर लीजिए कुश्चन नमबर एक नहीं सिंपल सा हमने last class में SLM वाला कर लिया था आज ना हम सिंपल सा एक WDB वाला करेंगे फिर आज एक change method करेंगे आज करने के बाद 90% depreciation का part हम cover up कर लेंगे उसके बाद फिर हमारा रहगा एक provision for depreciation तो पहले एक सिंपल सा हम कर लेते हैं आजाम में आया हुआ कुश्चन है हाला किये मैं पहले account का format बना लेता हूँ आप भी बना लेती account का format फटा फट थे जितने बच्चे नए होंगे उनको पहले depreciation की class देखनी पड़ेगी तब जाके ये समझ में आएगा आपको depreciation क्योंकि already हम दो classes आ ले चुके है depreciation की है ना तो मैं format बना लेता हूँ आपको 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 क्योंकि उसी किस्टा थे है आपको क्योते लेगी आपको उसे दो आपको आपको मैं नीके रख लेता हूं इसको और वर्किंग नोट के लिए उपर काम कर लेता है चल यह सवाल में देखते हैं क्या कहता है कहता है ABC Limited ने पर्चेज किया है जैन और जैन में कब खरीदा है इसने सल जैन में खरीदा एक जनवरी 2018 में सर्टेन मसिंट्री 194 का जिसको नाम दे देता हूं M1 एक जनवरी 2018 पर कितने का एक लाख चुरानवे हजार उसके उपर स्पेंट किया इसमें 6000 इंस्टॉलिशन का तो आपना यहीं पर एड कर दो प्लस का सिंबल डालके यहीं पर 6000 कर दो ऐसा कोई समस्या है नहीं आपका यानि M1 हाला की बोला गया है कुश्चन में कि आपने खरीदा एक चुरानवे का लेकिन आप याद रखना कि वह एक चुरानवे के हिसाब से कुछ नहीं होने वाला सारा काम हम किस से करेंगे तो लाख रुपए से लेके चलेंगे ठीक है इसके बाद आगे कहता है ओन जुलाई एडीशन मसीनरी एक लाख का परचेस किया है जुलाई में जुलाई 2018 में सर ये भी अठारा में था कुछ दिनों बाद एक जुलाई एक साथ 2018 में खरीदा है सर M2 नाम दे देते हैं ना और कितने का खरीदा है सर एक लाख रुपए का पहले ना हमें सवाल के लिए वर्किंग नोट कर लेना चाहिए ताकि आसानी रहे इसके बाद क्या कहता है जुलाई 2020 में मसीनरी पर्चेस ओन जैन 2018 विकम एपसुलूट एपसुलूट का मतलब होता है नस्ट हो जाना विकार हो जाना काम का नहीं रहना उसे एपसुलूट बोल देते हैं तो कहता है कि जुलाई 2020 में यानि समय बीटता गया बीटता गया बीटता गया जैसा ही पहुँचे हम जुलाई 2020 के अंदर जैसे ही पहुँचे हम जुलाई दो हजार बीस में दा मसीनरी पर्चेज ओन जैन 2018 है बिकम एफसलूट वस सोल्ड रुपीस एक लाख तो आप सबसे पहले तो बताईए जुलाई दो हजार बीस के अंदर अगर बात चल रही है और कहता है जिस मसीनरी को खरीदा था एक जनवरी 2018 में तो आप बताईए दो मसीनरी है आपके पास तो किस मसीनरी को बेचने की बात चल रही है पहले वाली को या दूसरे वाली को फर्स्ट को ठीक है अब भई जो जिसने बच्चे भी लाइव है ना कमेंट में आपको भी जवाब देना है और साथ के साथ अगर वोईस में कोई भी दिक्कत आती है फटा फट से आप कमेंट में डालना ताकि मैं उसको जल्दी से जल्दी ठीक कर दूँ तो यहाँ पर इस सवाल का मतलब है हमने कोन से वाला बेच दिया है तो इसको मैं अलग से लिख लेता हूं कि सर इस मसीन डि를 को बेचा जाएगा और बेचा कब जाएगा एक दो हजार बीस न कितने का बेचा जाएगा एक लाग का, तो यह date मेरे ध्यान रखने के लिए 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 लिए, आगे, है ना, आगे कहता है सर, continue में क्या कहता है ये, चलिए, continue में कहता है, and same date पे एक नई machinery purchase कर लिए date लाग का, एक और machine खरीद लिए same date पे date लाग का, तो same date मतलब इसी date की बात कर रहा है, तो हम यहां लिख लेते हैं M2, M2 खरी लिए कब एक साथ दो हजार बीस में, कितने का सर, डेड़ लाख रुपए का खरीदा है, अच्छा हाँ M3 होगा न, चलिए M3 कर देते हैं इसको, M3, आगे कहता है continue में depreciation provide, depreciation provide करेंगे हम 31 दिसम्बर को हर साल ठीक है भईया, अरे 10% किस हिसाब से, original cost, the machinery, on January however company change, चलो ये change वाला ही आगया, मैं सुचा साथ सिंपल सवाल कराओंगा, लेकिन change, मैं change वाले के वारे में बता नहीं जा, एक पर सवाल करूँआ न, आपको पता समझ में आ जाएगा, फिर मैं बताओंगा कि इसमें क्या concept था, नया क्या था, 11 वी से, ठीक है, या पहले discuss कर लेते हैं, पहले बताना जरूरी है, एक ना हमारे न, अगर बोला जाना है, सर, depreciation chapter क्या 11 वी जैसा है, क्या 11 जैसा है, मैं कहूंगा yes, तो सर, इसमें क्यों डला, इसके अंदर न, एक concept अलग आ जाता है, only one concept, that is, change method, सर, change method क्या अलग आ जाता है, हमेंने तो ग्या इसमें क्या नया है, बोलते हैं कि management में लोग पागल होते हैं, management में लोग थोड़े से न, time बचा हुआ है, खाली है, आपको बोल दिया गया न, अगर आपको आजादी दे दी जाए न, कि आप ये काम कर लो, ये काम कर लो, जैसे option दे देते हैं न, question में, तो बच्चा लोग देते हैं, management इस date पे, 14-2015 में, management में क्या सोचा, चलो हम अपना accounting करना start करें, और हम depreciation लगाएंगे, as per WDB method, 10% के हिसाब से, done, इन्होंने पका निश्चे कर लिया कि ये लगेगा, अब 2000 क्या आया, 16 आया, क्या आया, 2000 क्या आया, 17 आया, 2000 क्या आया, 18 आया, 2000 क्या आया, 19 आया, माल लेते है, 2019 में, ये management क्या कहता है, सर, यही management 2019 में कहता है, मैं बोर हो गया, अब मैं बोर हो गया हूं, सर किसे बोर हो गया हो, बोला, depreciation लगाते लगाते बोर हो गया, कुछ नया करते है, न, तो बोला, नया SLM लगाएंगे अब आज के बाद के बाद न, Exam, SLM पंदरा परसेंट या दस की जगह पर कर दूँआ बीस परसेंट तो that is called change method starting में हमने start शुरुआत कुछ और किया था और फर्दर आगे जाके मैंने क्या कर लिया था change कर लिया है इसको बोलते हैं change method अगर दो साल पहले आप ये पढ़ रहे होते हैं तो इसमें काफी time लगता लेकिन जब से हमारा PPE आया है ना यानि AS10 जब से आया है तब से इसको बड़ा आसान कर दिया गया सर चेंज method से क्या फारक होगा नहीं होगा अभी देख लेंगे क्या ये change method करना optional है कोई किसी भी time कर सकता है किसी भी साल के शुर्वात दोर में WDB से SLM में जा सकता है SLM से WDB में आ सकता है दोनों पॉसिबल है दूसरा rate 10 है तो 10 को 10 ही रहने दे सकता है method चेंज कर सकता है और rate को भी change कर सकता और method भी change कर सकता है उसके उपर डिपेंड करता है तो कितना लगेगा, बचा कितना, अगले साल कितना लगेगा, अगें दस ही लगेगा, भईया, SLM है न, दस हजार बचा कितना, अब एक्जामिनर बोलता, मूड नहीं कर रहा है, SLM, अब WDV लगाऊंगा मैं, तो मैंनेजमेंट से एक बात ये भी पूछ ले न, भईया, तु फिर क्या लगेगा, 72, समझ रहे हैं, मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जिस दिन mood change, जो value बचा है, उसी पर depreciation लगाना क्या करेंगे, उस mood के हिसाब से लगाना चालू करेंगा, समझ रहे हैं, जो management ने decide किया है, अगर बोलता है, या rate भी बदलूँगा, 20 करूँग मैं, कोई बात नहीं, 20 कर दे भाई, अब 16 लगाँ मैं, और उसके हिसाब से चलता जाएगा, समझ मैं change method, तो इतना बड़ा कोई major impact नहीं आया, पहले था क्या, हम क्या करते थे, पहले SLM लगाया, तो फिर हम सुरू से एक बार WDB लगाते थे, फिर दोनों के difference को match किया जाता था, उसको retrospective effect से कहा जाता था, लेकिन law जब से नया बनाएना तो बोला गया, कि depreciation cannot be charged retrospective effect, sir, retrospective effect क्या, management कभी भी पीछे date से depreciation के rate को बदलने से यहां से नहीं बदलेगा, वो कहां से बदलेगा, जिस दिन उसने decide किया है, वहां से बदलेगा, अगर इस दिन decide किया है, और वो पीछे से बदल ले, तो इसको क्या बोलते है, retrospective effect, और जिस दिन decide किया है, उसी दिन से बदल ले, तो उसे बोलते है, prospective effect, तो पहले retrospective वाला हुआ करता था, लेकिन AS10 ने इसको खतम कर दिया, बोला भाया, अब management आप ऐसे नहीं कर सकते, अब कौन से वाला चलता है, सिर् ठीक है, एक जनवरी को management का दिमाग खराब हो गया, एक जनवरी 2021 में, management ने बोला, however company has changed the method from, पहले ये पता है कौन सा लगा रहा है, सर, पहले लगा रहा है, SLM, SLM लगा रहा है, starting में, कहता है, first gen 2021 को, however the company has changed the method of providing depreciation and adopt the method of providing depreciation, 15%, बोला के भाया, मेरा ज्यादा दिमाग 15, 10 छोड़ो 15, और वो भी कौन से method से लगाँगा, WDB के नाम से, तो मैंने बोला भी, अब देखो, नए log के हिसाब से तो कोई फरकी महसूस नहीं होगा, जैसे मैंने पीछे किया था, वैसे ही करने वाले हैं, तो कब decision लिया 21 में, तो कब लगेगा ये नए वाला method, 21 में लगेगा, 21, 12, 2000, 2018, पूरे साल का कितना, 20,000 से method, तो ये कौन से वाला SLM है, तो बचा कितना, 18, डेट के आया, 11, 2000, 19, फिर depreciation लगेगा सर, depreciation कितना, again 20, तो बचा कितना, एक साथ, ये डेट के आया, 11, 2020, और छे मैंने बाद तो बेची दिया, तो एक साथ, दो हजार बीस तक का डेप लगेगा, तो बताईए कितने महीने का लगेगा, सर, छे महीने का लगेगा, और छे महीने का कितना होता है, सर, दस अजार होता है, तो बचे कितने, एक पचास, और एक पचास वाले को मैंने बोला, भईया इसको बेचो, मैंने क्या कर दिया, सोड, कितने का, एक लाग का तो नुकसान हो गया, पचास अजार का क्या हो गया, समझ में आई बात, बड़ा बेसिक सा है, पंदरा नंबर में ऐसे सवाल आएंगे, आपके PPE में से, इतना बड़ा नहीं है कि बहुत चेंजिंग करने वाले, तो बड़ा बेसिक सा सवाल आएगा, तो देखो, फाइनल अकाउंट तो फिर भी लंबा गया, आपने इक्जाम है, हाला कि मेरा इक्जाम कब है, मार्च में है, एक तीन, तीन, चार तारिक को है न, मेरा टारगेट है कि 5-6 फरवरी तक न, मैं अपना सिलिवस खतम करा दूँ, उसके बाद एक्जाम से रिलेटिड कुछ काम करना स्टार्ट करें, ठीक है न, और वो हो जाएगा संडे, इस संडे तो आपने बोल दिया, भी, हम कॉलेज जाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगा, छोड़ दिया, अगले संडे आपके क्लास 3 घंटे की होने वाली है, तो जो 3 घंटे की क्लास होगा, उसके अंदर शायद को एक चप्टर ही पूरा खतम कर दूँ मैं, तो उस का ध्यान रखिएगा, चलिए सर, अब इसके बाद सोधा मसीनरी अकाउंट, और देखो यहाँ पे ने एक वर्ड होता है, कौन सा year, कलेंडर year, कलेंडर year और फानेशल year, फानेशल year अपरिल से सुरू होता है, कलेंडर year जन्वरी से सुरू होता है, ध्यान रखना है आपको, चलिए एक मसीन का हमने काम तवाम कर दिया, खतम कर दिया इसका, अब आ जाते हैं सर 31 12 2018, इसके उपर भी डेप लगाएं, कौन सा लगेगा, 18 में तो SLM सा, कितना लगेगा 6 महीने का, सर 5,000 रुपए, कितने बचे, 95,000, फिर से डेप लगाएंगे सर, ये क्या डेटा गया, 11 2019 उसके आद 31, 12 2019, फिर से डेप लगेगा, पूरे साल का, कितना 10,000, किसी बच्चे को समझ में ना रहा हूँ ना, सर, ये 10,000 कैसे ले रहे हो, जरूर पूछ लेना, नहीं तो बाद में बहुत पस्ता होगे, चलो इसको हटा देते हैं थोड़ा, चलो, इसको थोड़ा सा हटा चलिए सर, अब हम आगे आजाते हैं, किस डेट पर आगे, 11 2020, अब डेपरिशेशन 31, 12 2020, फिर से क्या लगेगा, SLM ही लगेगा सर, 10,000, तो कितने बचे, 75,000, अब क्या आगया, 11, 2000, एक के सब मेनेजमेंट ने डिसाइड कर लिया था, कि अब ऐसा नहीं करेंगे, अब हम क् चेंज, कर ले भाई, मेफड चेंज, यहां से कर देंगे, लेकिन, रेट भी क्या कर दिया, चेंज, अब कितना लगाएंगे, 15%, अब लगाएंगे, सर, 15%, डबलो डीबी के हिसाब से, कैसे लगाया जाता है, तो, इंटू में, 15 बटे में, 100, तो कितना हो जाएगा, 7,500, और साथ हजार पांस उगाधा कितना होता है ग्यारा दो सो पचास ये नए वाला मैथड है माइनस कर दो सर माइनस कर दो कितने सेवन फाइफ जीरो ये आगया हमारा ये कुछ पता चला चीज मैथड में बड़ा बेसिक सा चीज है लेकिन बहुत बच्चे न इसको मतलब कि बहुत बड़ा पॉइंट बिल्ड अप कर देते हैं कि भी ये इसमें तो अलग है चीज में थड़ा आएगा तो मुझे तो ग्यारवी से भी आसान लग रहेगी अगयन कितने मैंने का छे मैने का चे मैने का कितना आएगा सर फिच्छतर तो डेप्रिशेशन चेंज तो हुआ नहीं चेंज तो 21 में हुआ एक ब्यालेस पांसो अब क्या आगया सर एक एक दो हजार एक्केस अब इकत्तिस बारा दो हजार एक्केस सर मैथट चेंज हो गया आप 15% लगेगा एस पर डबलू डी वी और वो भी 15% कौन बच्चा निकालके बताएगा फटाफट बताईए 21 तेन सो पिच्छतर भाई आज बच्चे फटाफट आंसर दे रहे हैं चलिए माइनस करिए गलत मत दीजिए बस आंसर 12,11 25 ठीक है समझ में आगे अब क्या करना है सर इसको बस अकाउंट में प्लोट करना है तो मैं क्या एक काम करता हूँ पहले यहां तक किसी को जिसको वर्किंग नोट समझ में आ गया ना तो लेजर में दिक्कत नहीं है लेकिन जिसको working note नहीं समझ में आया तो laser तो भूल जाओ क्या आएगा किसी को working note में दिक्कत जितने बच्चे live class में हाँ या ना में जवाब दे दे सर एक को है, बिल्कुल सही गौतम एक को है जल्दी से जवाब दे दे हाँ या ना में No जितने बच्चे offline बैठें किसी को समझ में आ रहा है सारा छे मैंने का कैसे लगा, 15% कब से लगाया क्यों लगाया 15% क्योंकि question कह रहा था, ठीक है उसी क्या को ने और हमेशा question बोलेगा last में ही हम change करेगे चलिए सर अब यहाँ पर आ जाते हैं चारीक एक, एक, सत्रा सत्रा से start हो है ना मारे है अठारा से, एक, एक, अठारा तो सबसे पहले लिखेंगे two bank बैंक से की खरीदारी और सर कितने की करी बैंक से खरीदारी, बैंक से खरीदारी करी सर हमने दो लाग की और 31-12 को लगेगा depreciation by depreciation कितने दो लाख पे कितने परसेंट 20,000 पहले साल का depreciation आगया 20,000 दूसरी मशीन क्या इसी साल खरीदी है हाँ सर हाँ दूसरी मशीनरी इसी साल खरीद ली हमने और उसके लिए भी क्या लिखें 2 बैंक कितने की खरीदारी एक लाख रुपे का और उसके उपर भी क्या लगाएंगे by depreciation कितने आएंगे 5,000 और ये भी 31-12 एक साल कंप्लीट किसी बच्चे को दिक्कत है तो बताईए ये आ गया हमारा 3,000 लाख और ये भी 3,000 लाख और 25 माइनस कर देंगे 270, 5000 और by balance CD अब आजाएगा सर एक एक उननिस और 2 balance BD 2 balance BD कितने 275 चलिए सर दूसरे साल का डेप लगाते हैं कब 31-12 को by depreciation पहले वाले पे फिर से 20,000 लेकिन अब जो कहानी बदल गई दूसरे वाले पे सर दूसरे वाले पे 10,000 तीसरे वाले पे अभी नहीं लगेगा क्योंकि अभी हमने नहीं खरीदा तीसरा के लिए लेजिए 2 साल का हो गया complete 275 275 और by balance CD कौन से वाला M3 9500 पार के लिए 9500 तो हो यह नहीं सकता अभी देख लेते हैं रुप चाओ 275 बोलते हैं तो जिसने आंसर दिया उसको टेंशन हो जाती है चलिए ये हमारा एक मसीनरी था अब हम आ जाते हैं कब एक एक बीस टू बैलेंस पीडी और बैलेंस बीडी कितने का सर्थ 243 45 होगा अच्छा 45 45 अब इसी साल एक मसीनरी और खरीद लिया एक साथ बीस में और टू बैंक से सर कितने का खरीदा डेड लाक रुपए का और इस साल एक मसीनरी बेचा भी है तो चलिए बेच देंगे पहले पहले हम एक साथ का डेप तो लगा दें एक साथ तक का बाय डेप्रीशेशन जो बिका है उस मसीनरी का डेप्रीशेशन सर कितना आया दस अजार और फिर से बाय बैंक से क्या कर दिया इसे सर इसे आपने कर दिया सोल्ड और कितने का बेच दिया एक लाख एक लाख का ही बेचा है और इसी टाइम पे क्या आगया नुकसान जिसे करेंगे profit and loss और bracket में लिख दो loss और कितने का loss पचास हजार सर ये सारी काम एक तारिक को अब क्या हैगा 31 बारा अब लगाएंगे by depreciation number 1 पे 2 पे 2 पे सर 2 पे कितना लगने वाला है 10,000 रुपए और 31 बारा को ही लगाएंगे by depreciation number किस पे 3 पे कितना लगने वाला है 3 पे 70,500 चलिए अब इसका total कर लेते हैं 1,500,000 रुपए आ जाएगा हमारा 3,95,000 बताईए by balance CD जी balance CD बताईए फटा फट कितने 2,17,500 ठीक है तो इसकी कहानी खतम question को उठाके इदर ले जाते हैं कोई लेना देना है नहीं उदर चलिए सर चलिए यहां तक बात हो गई done आगे की बात करते हैं आगे फटा फट last year और last year को करते हैं हम green पे एक एक दो हजार 21 और two balance PD वो यह वो तारीक है जिस दिन management ने एक फैसला लिया और management ने फैसला लिया भाईया अब तो depreciation लगेगा लेकिन लगेगा अलग method से तो by depreciation number two पे लगेगा और by depreciation number three one तो गया तू पे लगेगा ग्यारा दो सो पचास और थ्री पे लगेगा 21 375 चलिए दो सत्रा पांसो दो लाग बाई बैलेंस बाई बैलेंस CD बताईए एक चुरासी 875 यही है ना चलिए यह भी 31 बारा question हो गया खतम और answer भी खतम अब देखें यहां पे ध्यान से देखें आप कई बार इस सवाल को check करने के लिए ना working note में अगर आप देखेंगे ना तो यह वाला बैलेंस जो बचा हुआ और मसीनरी और यहां जितने भी मसीनरी बचे इन दोनों को जोड लीजिएगा तो आपका सीम यह बैलेंस आना चाहिए एक चुरासी 875 तो मान लो आपका ठीक है अधरवाइस तिर आपने कहीं न कहीं कैलकुलेशन में error कर दिया है तो वह आप चेक कर सकते है ठीक है किताब म में भी चेक कर सकते है तो यह हो गया done किसी को किसी परकार का कोई दिक्कत परिशानी तो बता दें नहीं तो फिर एक और सवाल करें बताईए कोई दिक्कत है तो कर सकते हैं झाल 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 यह सवाल भी हमें समझ में आ गया कहानी अब आपको अगर इस टाइप का सवाल समझ में आ रहा है ना तो मतलब आपका depreciation chapter में एक provision for depreciation का रहता है बाकी language समझना होगा बस आपको के language क्या कह रहा है के वन थर्ड पार्ट जैसे पिछले में अपन ने किया था ना के उसमें से इतने इतना पार्ट दो पार्ट करक था बाकी का हिस्ता नहीं बीचा गया था लास क्लास में उसके अंदर हो सकता है जहां से ज़्यादा और ज्यादा कुछ होगा ने इससे बड़ी बात चलिए कि किसका हाँ हाँ चलिए एक और डबलू डीवी यह कटेगे अगे दर क्यांदा यह सेमी मुष्कर लगराए कुश्च्छ नहीं सभाव चलिए हाँ यह सेम कोश्च्छन है यह प्यास का है प्रोग्राम यह है ना फिन द अवं गुढ़लाग पीछे कौन था ह εδώ के फिछ कौन था एबे सी ड्यानी प्रोग्राम वाले बच्छे में भी आई और औरनेर्स में भी आयवाय है यह तो सेमी कुछ ने कुछ भी चेंज नहीं है एक्जेक्टली सेम है मैं सोचा तक करूँ है एक दूसरा कुछन लेकर आते हैं चलो इस बुक दिखाईए एक कोई भी यह देखाई फाइनल अकॉंट कर रहा है बाल रहा है झाल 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 तो मैं आगे चलो झाल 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 माल झाल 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 झाल